लौकी की उन्नत खेती आधुनिक तरीके से कब और कैसे करें जिससे कम खर्च में, कम समय में अत्यधिक लाभ कमाया जा सके। किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं विजय मौर्य और आप देख रहे हैं YouTube channel number one Kheti Baadi। किसान भाइयों, सामान्यतः लौकी की खेती पूरे भारतवर्ष में की जाती है और यह फरवरी माह से लेकर जून मध्य तक इसकी बुआई की जाती है। और इसकी जलवायु की बात करें तो यह 15 डिग्री सेल्सियस से लेकर 38 डिग्री सेल्सियस तक सामान्यतः माना जाता है कि अच्छी पैदावार होती है इसमें। और इसकी मिट्टी दोमट मिट्टी में सबसे अच्छी पैदावार होती है। वैसे तो हर जगह इसकी पैदावार की जाती है। लौकी की खेती की बुआई के लिए सर्वप्रथम हम ऐसे खेत का चुनाव करेंगे जिसमें जल निकासी की व्यवस्था हो, जिससे हम अपने खेत की सिंचाई करें या फिर बारिश हो तो उसमें से सिंचाई करते समय ही उसमें पानी लगे, फिर बाद में उसमें जल ना रहे। अगर उसमें पानी का रुकाव या ठहराव होता है तो आप देख पा रहे होंगे कि इसमें लताएं काफ़ी जो है नीचे ही है और इसमें जो भी फल रखते हैं वो जो है ज़मीन से सटे हुए होते हैं, जिसके कारण पानी ज़्यादा लगने से या पानी हमेशा नमी बने रहने से वो फल जो है सड़ कर गिर जाएंगे। आपने अपने खेत में देखा होगा कि यह समस्या काफ़ी ज़्यादा आती है कि जो है जो ज़मीन से सटे हुए फल होते हैं वो सड़ कर गिर जाते हैं। इससे जो है काफ़ी नुकसान होता है, तो इसकी जल निकासी की व्यवस्था में अच्छी तरह से कर लेनी चाहिए। लौकी की बुआई की बात करें तो अपने खेत में इसमें जो है लाइन से लाइन में उगाया जाता है या बोया जाता है, तो इसकी लाइन से लाइन कम से कम आठ से दस फीट रहेगी और पौधे से पौधे की दूरी कम से कम दो से तीन फीट रहेगी, क्योंकि इसकी लताएं काफ़ी बड़ी होती हैं और जो है अगर एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाएंगे या फिर मतलब ज़्यादा इसमें लताएं हो बिखर जाएंगी खेत में और खेत में जगह नहीं रहेगा तो इसके जो फल जो है मर जाते हैं, यानी मतलब सड़कर गिर जाते हैं।
त और।
इस वजह से जो है हम अपने खेत में इसको दूरी दूरी लाइन पर लगाएंगे और अच्छी तरह से इसका पौधे का ग्रोथ अभी हो पाएगा जब इसमें खेत में इसको फैलने के लिए पूर्ण रूप से जगह चाहिए और वो जगह हम इसको उपलब्ध करा पाएंगे तब। आप देख पा रहे होंगे कि हमने अपने चार खेत के चारों तरफ नाली बनाई हुई है। इसका मुख्य कारण यह है कि जैसे हम ये अपने खेत की सिंचाई करते हैं तो यह सिंचाई के दौरान ही सिर्फ इसमें पानी लगा रहेगा, उसके बाद इसमें से अच्छी तरह से पानी निकल सकता है। आपके मन में यह प्रश्न ज़रूर आ रहा होगा किसान भाइयों कि जैसे हमारा खेत समतल है और बगल वाला खेत भी समतल है, तो हम उसमें जल निकासी का प्रबंध कैसे कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, इसके लिए हम आपको बता रहे हैं कि जैसे अपने खेत में आपने नाइन से नाइन की दूरी जो है दस से फीट कर दी है और पौधे से पौधे की दूरी जो है दो से तीन फीट कर दी है, तो आप अपने खेत के चारों तरफ जो है नाली बना सकते हैं। नाली बनाने का मतलब यह है कि आप जब भी जो है खेत की सिंचाई करेंगे, आपका खेत ऊपर हो जाएगा और नाली आपकी जो साइड साइड से नीचे हो जाएगी। तो आप जब भी सिंचाई करते हैं, सिंचाई करने के बाद जो है आप जो चारों तरफ नाली बनी हुई है, उस नाली में अपने खेत का पानी का जो है कटाई करके, मतलब उसमें अगर कटाई कर देंगे तो उसमें पानी सब अपने खेत का निकल कर उस नाली में आ जाएगा, जिससे आपकी सिंचाई भी अच्छी तरह से हो जाएगी और आपकी फसल भी बर्बाद होने से बच जाएगी। क्योंकि जो गर्मियों के मौसम में टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा होता है, अगर आप सिंचाई कर देते हैं सुबह के टाइम, वैसे हम तो कहेंगे सुबह के टाइम आप सिंचाई ना करें तो बेहतर है। अगर आप सिंचाई कर भी देते हैं तो अगर आपके खेत में अगर जल जो है ठहर जाता है तो फल सड़ने के चांसेस हंड्रेड परसेंट बढ़ जाते हैं। इस वजह से जो है जल निकासी की व्यवस्था बहुत ज़रूरी है। हमने अपने खेत में पूसा संदेश लगाया हुआ है, जिसकी लाइन से लाइन आठ से दस फीट है और पौधे से पौधे की दूरी दो से तीन फुट है, और जो कि काफ़ी अच्छा बीज माना जाता है। इसमें जो है काफ़ी अच्छा पैदावार होता है। किसान भाइयों, अभी भी आपके पास समय है, अभी आपका जो है अप्रैल का महीना चल रहा है और इसकी बुआई जो है जून मध्य तक की जाती, तो आपकी गेहूँ की फसल, तंबाकू की फसल वाली खेत जो खाली हो गई है उसमें आप लगा कर और अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। क्योंकि किसान भाइयों, इसमें लागत काफ़ी कम मात्रा में आता है। आप सोच सकते हैं कि सिर्फ हमने अपने खेत में इस पौधे को लगाया है, बीज का खर्च और खाद का खर्च सिर्फ आया है। बहुत से चैनल पर यह दिखाया जाता है कि आप जो इसको झाड़ पर चढ़ाइए या फिर इसके लिए चढ़ने का व्यवस्था बनाइए टेने का, तभी आप अच्छी उपज ले सकते हैं। ऐसी कोई बात नहीं है। गर्मी के मौसम में आप समतल ज़मीन पर इसके लताएँ बिखेर कर आप अच्छी पैदावार ले सकते हैं। तो ज़्यादा खर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अभी भी आपके पास समय है, आप अपने खेत में लगा कर इससे अच्छी मुनाफा कमा सकते हैं। अगर आपको कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में इसके बीज के बारे में या कितने हेक्टेयर या एकड़ में कितना बीज लगेगा, खाद लगेगा, आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और हमारा चैनल आपकी सेवाओं के लिए हमेशा तत्पर रहेगा, आपको बेहतर से बेहतर सुविधा दी जाएगी। हमने तो अपने खेत में लगाया हुआ है, आप देख सकते हैं कि हमारी फसल कितनी अच्छी है। बहुत से लोगों का कहना होता है कि अगर जब तक हम अपने लौकी के पौधे की लताओं को जब तक झाड़ पे नहीं चढ़ाएंगे तब तक हमें अच्छी उपज नहीं मिलेगी। ऐसी कोई बात नहीं है, आप ज़मीन पे फैलाकर अच्छी उपज ले सकते हैं, लेकिन सिर्फ आपको पानी की व्यवस्था का ध्यान रखना होगा। किसान भाइयों, आपको हमारा चैनल पसंद आया हो तो आप।